Hey friends, click this subscribe button and press this bell to watch my latest videos daily. तो इसको जानने से पहले आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें and tap that bell to watch our latest videos daily. बरफ से बनी आपकी पसंदीदा ड्रिंक, बरफ का गोला या फिर शिमला की बरफ. लेकिन क्या आपको पता है, बरफ का एक छोटा सा टुक्टा आपके सुंदर्रे को बढ़ा सकता है और त्वचा की आम समस्यों से छुटकारा दिला सकता है. टिप नामबर वन, चेहरे पर बरफ लगाने के फायदे. पिमपल्स के लिए, चेहरे पर बरफ का उप्योग करने का सबसे पहला बेनिफेट है मुहासों का सिकुर्णा. बरफ मुहासों की वज़ा से लालिमा और सूचन को शान्त करता है. बरफ का यूज मुहासों में हो रहे दर्द से भी राहत दिलाता है. इसके लावा आप नीम या पुदीने की पत्तियों को पानी में उबाल कर बचे पानी को आइस क्यूब ट्रे में डाल कर जमा सकते हैं. इससे मुहासे बढ़ेंगी भी नई और चेहरा भी साफ हो जाएगा. याद रखे कि पिमपल्स काफी नाज़ुक होते हैं. ये बेक्टीरिया से भी भरे हुए होते हैं. इसलिए मुहासों के लिए चेहरे पर बरफ क्यूब लगाना चाहिए. बरफ को सीधा चेहरे पर ना लगा कर किसी सूती कपड़े में लपेट कर इसका यूज करें. बरफ बनाए सुस्त वाचा को चमकदार सुस्त वाचा को ठीक करने के लिए आप अपने चेहरे पर एक बरफ क्यूब लगाएं. चेहरे पर बरफ लगाने से बलड सर्कूलेशन बढ़ जाता है तिसे चेहरे पर चमक आती है. आपका रंग सौभाविक रूप से चमकेगा अगर आप मेकप करने से पहले बरफ क्यूब अपने चेहरे पर लगाएंगे. साथ ही चेहरे पर बरफ का यूज, जुर्यां और बड़ती उम्र के निशान कम करने में भी मदद करता है. चिप नमबर 3 बरफ के टुकडे करें चेहरे की मसाज. आप कुछ आइस क्यूब थेरिपी से भी अपने चेहरे का इलाज कर सकते हैं. एक पतली साफ तॉलिये में कुछ आइस क्यूब लपेटे और धीरे से अपने चेहरे पर रगडे. ये रख परी संचरण आपके चेहरे को एक अच्छी मालिश देगा. टिप नमबर 4 चेहरे की सूजन कम करने के लिए बरफ के क्यूब्स चेहरे पर लालिमा और जलन को कम कर सकते हैं. हो सकता है कि आपको एलर्जी की प्रतिकिर्या हो या फिर किसी अन्य कारण से आपकी त्वचा या चेहरे पर जलन या सूजन हो रही हो. तो इसलिए चेहरे की सूजन को कम करने के लिए बरफ की क्यूब्स को चेहरे पर रगड़ना सबसे अच्छा है. चिप नमबर 5 सन बर्न में असरदार अलो वीरा ठंडा होता है जो आपको सन बन जैसी प्रॉब्लम से चुटकारा दिलाता है और अधिक राहत के लिए आप शरी के और बोडी पार्ट्स पर भी इन क्यूब्स को रगड़ सकते हैं. अगर आपके पास अलो वीरा नहीं हैं तो खीरे के रस से बने आइस क्यूब्स को चेहरे और तवचा पर रगड़े. इसके अलावा सन बन से तुरंत राहत पाने के लिए आइस क्यूब्स पर गुलाब जड़ डाले और उसे तवचा पर रगड़े. टिप नमबर 6 पफी आइस के लिए सूजी हुई आँखों को शान करने के लिए टी बैग का उप्योग करना सबसे लोग फिर रहे हैं. लेकिन तुचा पर हरी चाय बरफ के क्यूब्स को रखने से आखों के चारों और विशेश रूप से आखों के आसपास की सूजन कम हो जाएगी. तो आज की इस ब्यूटी वीडियों में हमने जाना चैरे पर बरफ लगाने के क्या-क्या फायदे होते हैं. अगर गर्मी के मौसम में आप भी चाते हैं आपकी तुचा दमक्ती और शाइनिंग रहे तो इसके लिए आपको आइस क्यूब्स को अपने फेस पर लगाना चाहिए. इससे आपको कई तरह के स्किन बेनिफिट्स होंगे. So this much is for today. I will be back with more beauty videos on my channel. For that subscribe my channel and share this video with your friends. Till then stay happy and stay beautiful. Bye!